जैहिन प्यारे बच्चों मैं आकास फिर एक बार आप सभी का स्वागत करता हूँ समाधान स्टेडी के यूटूब प्लैटफॉर्म पर और सातियों कल जिन भी बच्चों का एक्जाम है सातियों उनको जो है एक सुब संदेश के माध्यम से थोड़ा मोटिवेट करने के लिए मैं आज आपके समक्ष लाईवा चुका हूँ और सातियों देखिये और में बात बताना चाहूँगा कि हमें क्या क्या अपने साथ लेकर जाना है क्या क्या हमें सावधयान रखना है जब एक्जाम स्टार्ट हो तो हमें क्या करना है ठीक है इन सारी बातों पर मैं आपके समक्ष चर्चा करने वाला हूँ तो जरूर आप को जो है इस वीडियो में अंतीम तक बने रहना है अब देखे बात करते हैं कि हमें major अपने साथ क्या-क्या लेके जाना है क्या-क्या हमें exam hall में लगने वाला है तो first of all बात करते हैं पहले आपको लगेगा आपको admit card ठीक है चाहे color print out में निकाले चाहे black and white में निकाले आप ल वही रहना चाहिए या हम लोग कोई दूसरी भी photo लगा सकते अगर in case वो हमारे पास ना रहे तो तो जिया सातियो अगर आपके पास जो है photo वो नहीं हो तो आप लोग कोई भी photo अपने साथ लेके जा सकते है उसके बाद क्या करे ठीक है आपको जो है अपने साथ एक blue pen लेक साथ में आपको signature भी करना है और thumb तो आप वहाँ पर लगा सकते है ठीक है आपको biometric करना पड़ेगा biometric अंदर होगा आपको कुछ नहीं करना है समय से पहले जाना है आपको जैसे कि exam सूबे का 8 बजे का या 9 बजे का exam है तो आपको आदा घंटा एक घंटा पहले exam center में जान करना है देखे आपको वो जब आदा घंटा पहले बैठा लेंगे तो आदा घंटा जैसे ही पहले बैठा ले आप अपने मन को सांथ कर लेना ठीक है क्योंकि आपका mind जो रहता है चीन बीन हो जाता है क्या है आप लोग जल्दी जल्दी जाते है भागे दोड़े जाते है त पर क्या होता है कि पहले हमने क्या क्या है फिजिक्स को स्वाल किया है क्या क्या है पहले हमने फिजिक्स को स्वाल किया है और फिजिक्स अगर हमसे ना बने तो फिर क्या होगा साती हमारा जो जो बाइलज वाला पूर्सन है ना वो भी गलत हो जाएगा तो सबसे पहले अपना strong subject तो almost सारे बच्चों का Botany Geology जो biology वाला portion है बहुत strong है तो सबसे पहले आपको उसे solve करना है ठीक है तो वो question कहां से मिलेंगे तो almost वो 60 marks मितलब कही पर भी हो सकते है पहले chemistry दे सकता है फिर physics दे सकता है या फिर physics देगा फिर chemistry देगा और सातियो भ्रह्म में ना रहिएगा क्योंकि 30-30 marks के सारे के सारे जो है portion होने वाले है English 30 का Botany Geology physics के मिलेंटी सारा 30-30 marks का होगा तो पहले आप लोग Botany जोलाजु को solve करिए उसके बाद जो है आप लोग chemistry को फिर English को और सब से last में physics को solve करना है और जिन बच्चों से numerical नहीं बन रहे न भाई तो वो उन्हें solve ना करना first जाओंगे और आप लोग पूरा पेपर नहीं देख पाऊंगे पिछले बार काफी बच्चों की गलतिया हुई थी कि सर उन्होंने पूरा पेपर नहीं देख पाया था कि उन्हें देख पाया था वो numerical बनाने के चक्कर में रहे गए और पूरा पेपर निकल चुका है ठीक है तो क्या करेंगे सारे बच्चे ध्यान रखना है कि आपको क्या करना है numerical ठीक है सात्यों जितना भी numerical है न उसे अंति में solve करना ठीक है देख के रख लेना है कैसा बनता है time बचे तो solve करना अन्यता देखे हमें 90 plus marks चाहिए ठीक है हमें सात्यों क्या है 50, 150 out of 150 नहीं चाहिए और ये कोई लाभी नहीं सकता 150 आप 150 ठीक है तो ये आप मन में भ्रह्मना रखे और सात्यों लगातार आपने पड़ा है पूरा विश्वास रखिए बी positive रहिए आपने जितना पड़ा उतना ही जो है exam में आएगा ये निश्चित मान लिज़े ठीक है अपना mind जो है बिल्कुर से लगाए अगर आपको exam hall में आता है कि उप्रयुक्त सभी होगा तो अधिकतर उप्रयुक्त सभी मद्यप्रदेश की exam होई उप्रयुक्त सभी ज़्यादा सही रहता है तो ये कुछ निर्देश होते है जो मैंने आपको बता दिया है कि क्या क्या आपको सावधानी रखनी चाहिए और कैसे हम लोग पेपर को अटाइन कर पाए और लगातार जो है आपको मैं मोटिवेट करते रहूँगा मेरा नमबर हर बच्चों के पास एवलेबल है ठीक है तो मेरे नमबर पर जो है आपको किस तरीके से पेपर आया है और साथियो केकने आपके माक्स आया है वो सारे बच्चे जो है मेरे नमबर पर वाट्सप कर देना या टेलिग्राम कर देना है मुझसे कॉंटेक्ट जरूर कर लेने ठीक है ताकि मैं अधर बच्चों को बता सकूँ कि इस पेटरन पर आपका एक्जाम हुआ है और क्या क्या आपको पूछा गया है वो सारा मुझे बताने के लिए अच्छा रहेगा या तो पेन पेपर से आपको लोग लिखकर सेंड कर सकते हैं अपने एकाउडिंग आप लोग जैसा हो कोई भी दिक्कत हो कोई भी परिसानी हो almost आपके साथ है जैसा मैंने आपको बताया साती हो कि कौन सा portion आपको पहले solve करना है ठीक है वैसे ही according आपको चलना है ठीक है और timing विसीज रूप से ध्यान रखना right side पर आपको timing आता है उस timing के according जैसे कि आपको एक question को only 45 ही second देना है ठ पूरकपूर आपको solve भी करना है तो साथियो जो है इसी तरीके से जो भी दिक्कत हो जो भी परिसानी हो साथियो comments कर लेना और फिर से कहूंगा best of luck all the best अपना best देके राना और साथियो selection ले के आना है जंडे गार का नाना है भाई समाधानिश्टेडी का नाम रोसन करके आन है चलिए thank you very much जैहिन वंदे मातरम